So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे SBI के बारे में। सो गाइस, SBI के स्टॉक में आज हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। स्टॉक अगर देखा जाए तो यहाँ पर सात रुपये के आसपास गिरा है। वही इस गिरावट के पीछे क्या कारण है? तो गाइस, यहाँ पर डिविडेंड की डेट तो आ गई थी, यहाँ पर क्वार्टर्स के रिजल्ट्स काफ़ी दमदार थे और यहाँ पर डिविडेंड की डेट के अनाउंसमेंट के बाद इन्होंने आज अनाउंस की है कि किस तारीख को आपके अकाउंट में पैसा डिविडेंड का आने वाला है। तो गाइस, उसके बारे में इन्होंने आज डेट अनाउंस कर दी है, तो उस डेट के बारे में आज हम बात करेंगे। और गाइस, यहाँ पर क्यों गिरा है स्टॉक उसके बारे में बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ बातें होंगी SBI को लेकर, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं SBI के ऊपर। सो गाइस, बात कर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अगर देखोगे तो आठ रुपये, सॉरी गाइस मैंने सात बोला था बट यहाँ पर आठ रुपये तक की गिरावट है। 1.86% तक स्टॉक गिर गया है। Forty four, four hundred and fifty three point forty five rupees तक स्टॉक आज यहाँ पर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। तो गाइज़ यहाँ पर गिरावट तो स्टॉक में आई है। और यहाँ पर मैं एक चीज़ कहूँ तो आप किसी भी स्टॉक का डाटा निकाल कर देख लो, डिविडेंड के पहले का डाटा अगर आप निकाल कर देखोगे तो आज यहाँ पर एक्स डेट हम कह सकते हैं डिविडेंड के लिए, क्योंकि कल यहाँ पर रिकॉर्ड डेट है। यहाँ पर 25, अ, अगर देखा जाए तो एक एक्स डेट कहा था और 26 रिकॉर्ड डेट है। फिर उसके बाद आप अगर इसे बाय करते हो तो आपको डिविडेंड का फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो गाइस बेनिफिट तभी मिलता है जब आप, आप पर एक्स डेट के पहले ख़रीदारी करते हो। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर ख़रीदारी स्टॉक में हुई है और कहीं ना कहीं, अ, किसी भी स्टॉक का अगर आप रिकॉर्ड उठा के देख लो डिविडेंड के पहले का तो उस स्टॉक गिरता ही है। एक जनरली एक नॉर्मल प्रोसेस है, बिल्कुल वो स्टॉक गिरता ही है, इसमें ज़्यादा डरने वाली बात नहीं है। सो गाइस बात करें अगर डेट की तो यहाँ पर क्या चल रहा है। Will announcing its quarter four F Y twenty twenty two results, SBI board declared a dividend seven point ten per equity share. तो गाइस यहाँ पर 7.10 रुपीज़ के आसपास का डिविडेंड आपको SBI देने वाला है। और वही अगर बात करें तो इनकी जो रिकॉर्ड डेट थी वो है 26 मई और वो 26 मई है कल। और बिल्कुल उन्होंने आज ही यहाँ पर जो यहाँ पर अगर देखा जाए आपको पेमेंट कब की जाएंगी तो वो पेमेंट की जाएंगी 10 जून को। 10 जून की तारीख को आपके अकाउंट में पैसा आने वाला है डिविडेंड का, या फिर उससे पहले भी आ सकता है। यहाँ पर SBI ने क्लियर कहा है June 10 as the date of payment of dividend and the same will be dispatched before the date of payment. यानी आपके अकाउंट में इस डेट के पहले 10 जून से पहले भी पैसा आ सकता है। वही गाइस क्लियरली यहाँ पर कहा है। और इंडियाज़ बिगेस्ट बैंक रिपोर्ट, यहाँ पर जो SBI है उन्होंने 41% का यहाँ पर वेबसाइट की ओर गया था। और इसके नेट प्रॉफिट बड़े हैं तगड़े। और आज अगर देखा जाए तो चार सौ इकसठ रुपये पे स्टॉक ओपन हुआ था, चार सौ चौंसठ का हाई भी लगाया और चार सौ बावन का लो भी लगाया है। मार्केट कैप 4.05 लाख करोड़ का है, पी रेशियो 11.44 का है। डिविडेंड देता है स्टॉक 1.57% का। फिफ्टी वीक्स का हाई की बात करें 549 का है और 400 के आसपास के यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिलेगा। बात करें गाइस यहाँ पर जो इसकी एक्स डेट थी वो आज ही के दिन की थी, पच्चीस में इसकी एक्स डेट थी सात रुपये दस पैसे के, दस पैसे तक के डिविडेंड के लिए। और बिल्कुल यहाँ पर कल रिकॉर्ड देते 26, अगर आपने ख़रीदा होगा तो कल रिकॉर्ड हो जाएगा, और 26 में थी। और वही अगर देखा जाए तो 10 जून को आपको पेमेंट कर दी जाएगी इसके डिविडेंड के पैसों की। वही अगर बात करें इसके चार्ट की, तो चार्ट में भी हम पहले भी बात कर चुके हैं इसके बारे में। और यहाँ पर चार्ट में मैंने क्लियरली कहा था कि यहाँ पर थोड़ी दिन अपसाइड डाउन मोमेंटम्स रह सकते हैं। और आप देख सकते हो मैंने ऐसा क्यों बोला था गाइस, क्योंकि स्टॉक अगर देखा जाए तो एक रेंज में यहाँ पर काम कर रहा है, अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर स्टॉक बता रहा है। उसी के बदौलत अगर आप यहाँ पर देखोगे तो स्टॉक में यहाँ पर पहले इस लेवल से ऊपर गया था, यहाँ से एक रिजेक्शन लेके स्टॉक नीचे की ओर आया था, फिर यहाँ पर स्टॉक फिर से ऊपर की ओर गया और इस लेवल को इसने ब्रेक किया। ओके गाइस, यहाँ पर ब्रेक करने के बाद ये साइडवेज कंसोलिडेट करने लग गया। साइडवेज कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक यहाँ पर ब्रेकआउट इसे मिला है। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया है, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं प्राइस एक्शंस के रूल्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसे हम कहते हैं ट्रिपल टॉप पैटर्न। तो ये गिरावट का साइन भी कह सकते हैं। बट जिस तरीके से इसका पास्ट अगर आप देखोगे, जिस तरीके से पीछे अगर ये पैटर्न्स बनाते जा रहा है एक रेंज में, तो इसे भी हम एक रेंज कह सकते हैं। इसे भी हम एक रेंज कह सकते हैं। एक रेंज के अंदर स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा है और यहाँ से जब जब इसने सपोर्ट लिया है एक अच्छा मोमेंटम आया है और यहाँ से भी एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है।
तो गाइस यहाँ से टारगेट क्या निकल कर आता है? पाँच सौ पचास रुपये के आसपास का टारगेट निकल कर आता है सामने। और वही अगर बात करें गाइस तो बिल्कुल ये शानदार स्टॉक है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी कहीं ना कहीं आज मॉर्निंग में नेगेटिव थे, क्योंकि 21 परसेंट लोग सेल के लिए कह रहे हैं और 74 परसेंट लोग है यहाँ पर बाई के लिए कहा जा रहा है और 5 परसेंट लोगों की ओर से होल्ड के लिए कहा जा रहा है। यानी 79 परसेंट लोग हो जाते हैं जो बिल्कुल इस शेयर को लेकर पॉजिटिव है। ट्रेड वैल्यू इसका एक करोड़ के आसपास का है। एस्टरडे का दो करोड़ था और 87 लाख का कॉमन डिलीवरी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा गाइस। और कल के मुकाबले आज का जो इसका वॉल्यूम देखने को हमें मिले हैं वो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि वो डाउन है और बढ़ेंगे आने वाले टाइम में भी। तो वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। आज का दो करोड़ का ट्रेड, सॉरी गाइस, कल का दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू एटी सेवन लाख का कॉमन डिलीवरी था। और वन वीक के एवरेज की बात करें तो दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटी फोर लाख का कॉमन डिलीवरी है यहाँ पर। और वन मंथ के एवरेज की बात करें तो दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटी सेवन लाख का कॉमन डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। बात करें प्राइस परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस भी अच्छा इंक्रीमेंट बता रहा है। वन वीक का देखा जाए तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एटी फाइव परसेंट है नेगेटिव और वन मंथ का eight point twenty two percent negative है, थ्री मंथ्स का five point ninety seven percent negative है, ईयर एंड हाफ का one point thirty eight percent negative है। और बाकी अगर देखा जाए वन ईयर और थ्री इयर्स का ten point twelve percent positive है और थ्री इयर्स का है twenty seven point seventy nine percent. बिल्कुल गाइस पॉजिटिव रिटर्न भी स्टॉक आने वाले टाइम में दे सकता है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में काफ़ी कुछ बातें हम कर चुके हैं कि वो स्टॉक गिरा है। आ, सीधी सी बात है गाइस, क्योंकि अगर आप पिछले रिकॉर्ड्स भी निकालोगे तो डिविडेंड के पहले कोई भी स्टॉक गिरता ही है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.